नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां आपको Digital Marketing और कैरियर टिप्स के बारे में जानकारी मिलती है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जॉब कैरियर के लिए कैसे एक परफेक्ट Professional Resume बना सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, कुछ लोग resume को करिकुलम विटे, सीवी या बायोडाटा कहते हैं, जिसका हिंदी में मतलब होता है संक्षिप्त विवरण यानी शॉर्ट डिटेल। अब चलिए सबसे पहले resume की बेसिक Structure की बात करते हैं। आपका resume बहुत ही प्रोफेशनल और साफ सुथरा होना चाहिए। Resume में सेवन हिस्से होते हैं। पहला हेडर, दूसरा प्रोफेशनल समरी, तीसरा Skills, चौथा वर्क Experience, पांचवा एजुकेशन, छठवां सर्टिफिकेशंस, सातवां अचीवमेंट्स। ये सेवन हिस्से resume में होते हैं, लेकिन अगर आपके पास एडिशनल इंफॉर्मेशन है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। तो ये सारे चीज़ें आपके resume में होना चाहिए। सबसे पहले आता है हेडर सेक्शन। यह आपका नाम बड़े अक्षरों में सबसे ऊपर होना चाहिए। उसके बाद आपकी जानकारी जैसे ईमेल, मोबाइल नंबर और आपका वेबसाइट का लिंक होना चाहिए। आप अपने resume में एक प्रोफेशनल पिक्चर भी लगा सकते हैं जो आपके resume को और भी आकर्षक बनाएगा। इसके बाद आता है प्रोफेशनल समरी। यह एक छोटा सा परिचय है जो बताता है कि आप कौन हैं और आपने अब तक क्या अचीव किया है। इसे तीन चार लाइन में लिखें। एग्जाम्पल के लिए, मैं एक result driver Digital Marketing specialist हूँ जिसके पास S E O, S E M और सोशल मीडिया कैंपेन में पाँच साल का अनुभव है। मैंने कई ब्रांड्स के लिए ट्रैफिक और एंगेजमेंट सुधार किया है। देखिए, यहाँ पे मैं आपको हिंदी में बता रहा हूँ, लेकिन आपका resume, आपका लैंग्वेज इंग्लिश में होना चाहिए, क्योंकि इंग्लिश जो है वो कॉर्पोरेट लैंग्वेज है। अब आता है Skills सेक्शन। यहाँ आप अपनी Skills को हाईलाइट करें, जैसे S E O, Google Ads, social media strategy, email marketing और डेटा एनालिसिस। आप अपनी Skills के आगे स्टार रेटिंग या बार्स भी दिखा सकते हैं, जिससे हायरिंग मैनेजर को पता चले कि आप किन स्किल में कितना अनुभव रखते हैं। जैसे यहाँ पे है S E O five rating, Google Ads four rating, तो इस तरह से आप स्टार रेटिंग लगा सकते हैं।
अब बात करते हैं वर्क Experience की। यहाँ पर आपने अब तक जहाँ जहाँ काम किया है उसकी जानकारी दें। इसमें जॉब टाइटल, कंपनी का नाम और तारीख लिखें। एग्जाम्पल के लिए आ, जैसे कि Digital Marketing स्पेशलिस्ट में आपने काम किया एक्स वाई जेड कंपनी में 2020 से 2023 तक। जैसे कि मैंने कंपनी एस स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट किया और ऑर्गेनिक ट्रैफिक में 30 परसेंट का इजाफा किया एंड गूगल एड्स कैंपेन को मैनेज किया और कन्वर्जन रेट को 20 परसेंट बढ़ाया। तो इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, अपने बारे में हमें इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। फिर आता है एजुकेशन और सर्टिफिकेशन सेक्शन। इस वीडियो में मैं आपको जो resume बता रहा हूँ वो Digital Marketing से रिलेटेड है। अगर आपके पास Digital Marketing से कोई डिग्री है तो उसे ज़रूर लिखें। साथ ही आपके पास कोई भी अगर सर्टिफिकेशन हो Digital Marketing से, जैसे कि Google ad, HubSpot, content marketing, तो उस सर्टिफिकेट को शामिल ज़रूर करें। अब resume के आखिरी दो हिस्सों की बात करते हैं, अचीवमेंट्स और एडिशनल इंफॉर्मेशन। अगर आपने किसी बड़े उपलब्धि को हासिल किया है, जैसे किसी ब्रांड की सोशल मीडिया एंगेजमेंट में 50 परसेंट इजाफा किया हो या कोई अवार्ड जीता हो, उसे लिखें। और एडिशनल इंफॉर्मेशन में आप किसी भाषा की जानकारी जैसे हिंदी, इंग्लिश जानते हैं, उसे मेंशन कर सकते हैं। साथ में आप किसी अपने हॉबीज़ के बारे में भी लिख सकते हैं। resume को और भी आकर्षक बनाने के कुछ Tips, जैसे कि कलर स्कीम का ध्यान रखें। हेडर के लिए हमेशा डार्क कलर और बैकग्राउंड के लिए लाइट कलर का इस्तेमाल करें। फन स्टाइल के लिए एरियल या रोबोटो जैसे सिंपल फॉन्ट का इस्तेमाल करें। वाइट स्पेस रखें ताकि resume साफ और पढ़ने में आसानी हो। और सबसे ज़रूरी बात, हमेशा अपने resume को पीडीएफ में सेव करें। तो दोस्तों, इस तरह से आप किसी भी जॉब पोस्ट के लिए resume बना सकते हैं और अपने हायरिंग मैनेजर को इम्प्रेस कर सकते हैं अपने resume के थ्रू। यहाँ पे मैं कुछ सैंपल दिखा रहा हूँ कि आप किस तरह से जॉब पोस्ट के लिए resume बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए, Digital Marketing स्पेशलिस्ट का resume का सैंपल, जिसमें सारे पॉइंट हैं जो कि एक resume होना चाहिए, जैसे कि header, professional summary, skills, work experience, education, certification, achievement and additional information. ये सारे पॉइंट हैं इस resume में। तो जब भी आप Digital Marketing रिलेटेड resume बनाएंगे, इन सारे पॉइंट को मेंशन कीजिएगा। और साथ ही आप कलर, बैकग्राउंड कलर, फॉन्ट वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, बट जो पढ़ने में आसानी हो और दिखने में आसानी हो इस तरह से रखिएगा।
यहाँ पर देख सकते हैं डेटा एनालिस्ट और साइंटिस्ट का जो सैंपल resume है कुछ इस तरह से आप बना सकते हैं। उसमें आप अपना एडिशनल इंफॉर्मेशन को ऐड कर सकते हैं, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, सेवन पॉइंट के प्लस आपका एडिशनल इंफॉर्मेशन होना ज़रूरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं U X U I designer का resume का सैंपल आप कुछ इस तरह से बनाएंगे तो आपका जो हायरिंग मैनेजर है इम्प्रेस हो सकता है। देखिए इसमें सारे की पॉइंट्स है जो resume में होना चाहिए, प्लस इसमें आइकन है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने resume में, कुछ इस तरह। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोडक्ट मैनेजर का resume का सैंपल। तो प्रोडक्ट मैनेजर में थोड़े प्रोजेक्ट ज़्यादा रहते हैं, की पॉइंट ज़्यादा रहते हैं, तो उसका ख्याल रख के आप resume बनाइएगा। सेवन पॉइंट प्लस जो आपका एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वो इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये था फ्रेंड resume का सैंपल। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, कैसे बनाए Professional Resume. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।